हलो फ्रेंड्स, मैसेल ट्रीना कवर, आज एक नए हेल्थ इशू की बात करेंगे, ये एक ऐसी प्राउब्लम है जो हर वर्ग में बढ़ती जा रही है, फिर चाहे वो पुरुश हो, महिलाएं या बच्चे, और वो है बालों की समश्या है, जैसे बालों का जढ़ना, तूटन डेंड्रलम होना, इस्केल्प में इचिंग होना, दो मुखे बाल होना आदी, इन समश्याओं की कई कारण होते हैं, जैसे हमारी बदलती हुई लाइफ इस्टाइल, बालों की ठीक से देखवाल ना करना, फोशक तत्वो की कमी होना, पॉलुशन के कारण, और भी कई कारण होते हैं इसलिए बालों की उचित देखवाल के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा और्गैनिक शैंपू जो बहतरिन फलों के ओईल और सच से बना है और उसका नाम है कैपिलियस यह देखिए तो पाई जानते हैं कि इसमें ऐसे कौन-कौन सी पोशक तत्व हैं जो बालों को पोशन देकर नई जान देते हैं आर्गन ओईल यह आईरवेद का दिया हुआ एक ऐसा तोफ़ा है जो बालों के लिए किसी बरदान से कम नहीं है और इसके खास कौनों के कारण इसे लिक्विड गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है यह पेड मुरकों में पाया जाता है और इसके फल की गुटली से ही आर्गन ओईल निकाला जाता है जो हेर ट्रीटमेंट के काम में लिया जाता है इसमें बिटामीन E भरपूर मातरा में होता है और बहुत सारे एंटि आक्सिडेंट भी होते हैं ये बालो और सकेल्प तौनों के लिए बहुत फायदे मन है आरगन ओयल सकेल्प के लिए मोश्राइजर का काम करता है और डेंडरफ और ड्राइ सकेल्प से लड़ने में मदद करता है ये बालो को मजबूत बनाता है और दो मुहे बालो के समश्या को खतम करता है ये करली बालो के लिए भी बहुत फायदे मन्द है क्योंकि ये बालो को नर्म बनाकर इस्मूद करता है ये एक living conditioner है जो बालो को चमकदार और मुलायम बनाता है और पोशिद कर तूटने से रोपता है एवोकाडो ये भी एक फल है जो बिसेशकर मेकसिको में मिलता है एवोकाडो ओईल प्रोटीन, फैटी एसिड, बिटामिन A, B, C, D, F का मुलेवान श्रोथ है ये बिटामिन्स बालो को चमकदार और मुलायम बनाते हैं और नए बालो का निर्मान करते है एवोकाडो ओईल में ओलिक एसिड होता है जो बालो को नमी और चिकनाई देता है ओलिव ओईल, ओलिव में पाया जाने वाला ओल यूरोपिन तत्व बालो के बढ़ने की प्रक्रिया को बढ़ाता है और इसका एंटी फंगल गुन खुझदी और रूची का इलाज करता है कोकोनट ओल ये एंटी बैक्टिरियल और एंटी फंगल है इसमें बहुत अधिक मात्रा में लौरिक एसिड पाया जाता है जो एक एंटी आक्सिडेंट माना जाता है और इसमें पाया जाने वाला fatty acid एंटी डेंटरफ का काम करता है Sunflower Oil इसमें सूरज मुखी के बीज का oil होता है इसमें allic acid और vitamin E होता है जो बालों को घना करता है और जणने से रोकता है Soya protein इसमें amino acid पाया जाता है इसमें vitamin E बहुत अधिक मातरा में होता है ये protein का बहुत अच्छा सुरोथ है और ये damaged hair को repair करता है ऐसे और भी बहुत सारे कोशर तत्व इसमें पाये जाते है इसमें अन्य शेंपू की तरह chemicals बिलकुल नहीं होता है ये बहुत सारे fruits oil और herbal plant से मिलकर बना है तो friends market के महेंगे और chemical युक्त शेंपू का यूज ना ले अपने बालों का बिसेश कर ध्यान रखें क्यूंकि ये इस्तरी की सुन्दक्ता का प्रतीक है इसके साथ ही आप यूज में लें रिवाइड्स hair oil ये देखिए इसमें है आमला और नीम आमला बिटामिन C का प्राकर्तिक श्रोथ है इसमें एंटि आक्सिडेंट और कोशक तत्व होते हैं और नीम एंटि फंगल है इस oil के क्या-क्या फायदे हैं ये अन्य तेलों की तरह चिप-चिपा नहीं है आमला बालों को सफिद होने से रोकता है और घना और लंबा करता है नीम बालों को कोशित करके डैंडरफ को दूर करता है ये बालों की व्रद्धी करता है बालों को जढने से रोकता है ये गहराई तक जाकर बालों की प्रतेक लट को कोशित करता है ये बालो को रेशमी, चमकदार और मुलायम बनाता है तो फ्रेंट्स आप सभी इन दोनों को कॉम्बो में यूज कीजिए और फिर रिजल देखिए इन दोनों को कैसे यूज करना है ऐसी किसी भी जानकारी के लिए ये कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और इसके साथ ही अपने खान पान का ध्यान रखिए पालक खाईए इसमें बिटामीन सी और आईरन होता है सकरकंद खाईए ये एंटि ऑक्सिडेंट होता है बालो को घना करता है अक्रोड खाईए इसमें ओमेगा 3 फैटी ऐसीर होता है ये बालो को मजबूत बनाता है गाजर खाईए इसमें बिटामीन E होती है जो बालो को उगने में मदद करती है बादाम खाईए इसमें आईरन, कॉपर, बिटामिन, B1 और प्रोटीन होता है जो बालों को बहुत ही मजबूत करता है खटे फल खाईए जैसे आमला, नीवू, संत्रा इनमें बिटामिन C भरपूर मातरा में होता है हरी सबजियां खाईए, दाले खाईए, तूद का सेवन कीजिए बालों की क्लिंजिंग का प्रोपर ध्यान रखिए, पॉलूशन से बचाव कीजिए थैंक्स टू आल, मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, नमस्कार